आईआईटी बीएचयू की 20 साल की छात्री के साथ बड़ी दुखद घटना घटी है और उसके बाद से जो है उत्ताल है पूरी देश की राजनीति, क्योंकि जो अभी उभर कर आ रही है कि जिन्हें गिरफ्तार किया गया है उनमें से कम से कम बताया जा रहा है कि दो जन बीजेपी की आईटी सेल की मेंबर है। तो हमारे साथ जुड़ चुके हैं बंगाल के मंत्री डॉक्टर शशि पांजा मैम। आ, ये जो घटना घटी है बड़ी दुखद है, तो क्या कहना चाहेंगे उत्तर प्रदेश जैसी एक स्टेट पे ऐसी घटना?
देखिए, वैसे भी उत्तर प्रदेश में अगर आप देखें तो आंकड़े तो ये साफ नज़र आता है कि महिलाओं के ऊपर बलात्कार और इस तरीके के अत्याचार की संख्या सबसे ज़्यादा है हमारे देश में। दूसरी बात है कि हैरानी होती है कि यहाँ पे दो तारीख, दो नवंबर को ये घटना घटी, करीब एक महीने लग गए उनको अरेस्ट करने के लिए। तीसरी बात जो आ रही है कि ये भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता थे और आईटी सेल के जिम्मेदार में वो थे, जिम्मेदारी उनके, उन पे थी उत्तर प्रदेश की।
वाराणसी।
तो देखिए, आईटी सेल के जो हेड हैं सारे भारतवर्ष में अमित मालवीय, उन कोई समय उनका चूक नहीं होता है। वो किसी और राजनीतिक दल हो या कोई और राजनीतिक नेता नेत्री हो, उनके विरुद्ध में लिखने में उनको एक पल भी नहीं झपकती है। लेकिन अब वो क्या कहेंगे यह पूछ रहे हैं, ये किस तरीके के हकीकत माने हैवानियत है कि आपके कार्यकर्ता बलात्कार पे उतर आए और आप चुप हैं। तो भारतीय जनता पार्टी भी क्यों चुप है इस विषय में? बीएचयू माने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी बनारस में है, वहाँ के माननीय सांसद हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं। उत्तर प्रदेश डबल इंजन सरकार है, वहाँ भी सरकार है, केंद्र सरकार भी है। और ये डबल इंजन सरकार के पीछे राजनीतिक दल जो है, ऐसा नहीं है विरोधी दल है कोई, दोनों में बीजेपी है। तो बीजेपी के लोग अगर चुन, गिने चुने हम लोग जानते हैं, चुने हुए सांसद बलात्कार कर रहे हैं, हमारे ओलंपिक रेसलर्स जो, तो उनकी लड़ाई तो जारी है। अब उनके कार्यकर्ता बलात्कार के संग जुक्त हैं और वो ऐसे दिन दिहाड़े घूमेंगे और कुछ नहीं होगा। भारतीय जनता पार्टी क्योंकि ये राजनीतिक कर्मी आपके दल के हैं, आपको तो जो जिसके ऊपर अत्याचार हुआ है उसके पास खड़े होना चाहिए, लेकिन कोई भी सहायता दूर बात है, खड़े भी नहीं होते, कोई पॉलिटिकल सिग्नल भी तो देना चाहिए कि हाँ हमारे ये जो कार्यकर्ता है ये इस तरीके के घिनौनी हरकत वो की है, हम लोग इसका खंडन करते हैं। कोई बिल्कुल कोई आवाज़ ही नहीं है।
एकदम चुप से है। तो सवाल हम लोग अब अब सोचिए महिला सुरक्षा कमीशन जो है, नेशनल वुमेन कमीशन, तो वो पहुंची बनारस, वो लड़की तक पहुंची क्या? और लड़की के ऊपर जो अत्याचार हुआ उसके विरुद्ध में क्या स्टेप्स आपने लिया? कोई भी हम लोग मूवमेंट नहीं देखते हैं। यही अगर बंगाल होता तो अब तक पहुंच जाती, मणिपुर है तो नहीं पहुंचती है। डबल इंजन सरकार जहाँ जहाँ भी है भाजपा की वहाँ नहीं पहुंचते। तो संविधान, संवैधानिक ये जो पद है, अगर इसको भी व्यवहार किया जाए, पॉलिटिकल सिग्नल आएगा तब हम हिलेंगे, तो ये बहुत दुखद है। और रही बात जैसे आपने कहा कि भारतीय जनता पार्टी के वो कार्यकर्ता है और क्या कार्रवाई होगी, कितने जल्द भारतीय जनता पार्टी राजनीतिक कदम भी उठाएगी, क्योंकि एक तो अपराध है, उसका कानून जो है वो जल्द लागू होना चाहिए। जो बच, जो बेटी है, भारत की बेटी है, उसको भी तो न्याय मिलना चाहिए और तुरंत ही मिलना चाहिए। दूसरी बात तो यह है कि राजनीतिक दल अपने राजनीतिक कार्यकर्ताओं के ऊपर नियंत्रण और ऐसा संदेशा भेजिए जिससे कि आगामी दिन वो इस तरीके के बलात्कार ना करें।
अ, अगर ये, अ, पश्चिम बंगाल के आप मंत्री हैं और महिला सुरक्षा ये भी देखते हैं आप, तो वुमेन्स एंड चाइल्ड, अ, मिनिस्टर, तो अभी अगर ऐसी हरकतें बंगाल में होती तो आपका क्या स्टेप रहती, आप क्या स्टेप ले सकते थे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के एमएलए, एमपी और ऐसे ऐसे कार्यकर्ता सभी दिख गए हम लोग। उन्होंने दिखा दिया कि ये लोग निर्वाचित होते हैं, इनको आ, कुछ पनिशमेंट भी क्या मिलेगी, क्या एक सवाल है। रही बात हम लोग की, देखिए कलकत्ता को जब सुरक्षित शहर कहा गया, उस बात की जैसे भी खुशी है, तब भी मुख्यमंत्री बोली अगर एक भी घटना हो वो भी दुखद है, वो भी नहीं होना चाहिए। तो हम जो है अपने आप को ही संशोधन करते हैं। तो और जब कलकत्ता निकली सुरक्षित शहर, तब यही भाजपा लोग जो है टूट पड़े, कैसे सुरक्षित है, ये देखिए वो हुआ ये हुआ। लेकिन जब दिल्ली को कहा गया कि आप सुरक्षित नहीं हैं, क्योंकि दिल्ली की पुलिस यूनियन होम मिनिस्टर के अंडर है या होम मिनिस्ट्री के अंडर है, तब ये बीजेपी फिर चुप हो गई। तो हम लोग ये कहते हैं कि आप बलात्कार को देखिए, राजनीति को मत देखिए। तो बलात्कार अगर यहाँ भी होता और कोई राजनीतिक दल का कर्मी होता तो एकदम तुरंत जो तृणमूल कांग्रेस को करना है वो तो कार्रवाई तो करती ही, और जिसको हटाना है वो भी हटाती।
तो ये मुद्दा उठेगी, जैसे कि अब अभी आ रहा है पार्लियामेंट की इलेक्शन, लोकसभा की जो इलेक्शन है, ये मुद्दा रहेगी इसमें?
मुद्दा हमेशा रखा है देश की सुरक्षा, भारत की बेटियों की सुरक्षा हमेशा माने अव्वल नंबर में रहना चाहिए। आप बेटी की सुरक्षा देंगे तब तो बेटी आज़ाद होगी। तो ये हमारे पश्चिम बंगाल में ने पश्चिम बंगाल ने एक दिशा दिखाया है, बेटियों को सम्मान करना, आरक्षण द्वारा बेटियों को अधिकार भी दिलाना, बेटियों को पढ़ाने के लिए उत्साहित करने के लिए कन्याश्री जैसी स्कीम्स है। और एक राजनीतिक दल के हिसाब से तृणमूल कांग्रेस ने अपने जब वो सीट अलॉट करते हैं, जब राजनीतिक निर्वाचन वगैरह होती है, तब महिलाओं को जो है टिकट देने में सबसे आगे अगर कोई बड़ा है तो वो तृणमूल कांग्रेस है। तो इससे जो है एक जैसे हमने कहा कि पॉलिटिकल एक सिग्नल जाती है, पॉलिटिकल विल, माने हम एक राजनीतिक दल या एक सरकार की क्या इच्छा है वो अपने कर्मों द्वारा ही निकलती है। तो अगर प्रशासनिक स्तर पे अगर आपको दिखे कि कुछ प्रकल्प है, कुछ ऐसे सुविधाएं हैं, कुछ इज्जत वाली, जैसे हम लोग ज़मीन के पट्टा जब देते हैं तो ये सरकार ज़मीन के पट्टा जब देती है तब महिलाओं के नाम पे ये पट्टा जाती है। लक्ष्मी भंडार जैसे जो स्कीम है महिलाओं के लिए बनाया गया, और जो भी घर बनते हैं वो भी महिलाओं के नाम पे होता है। एक महिलाओं को जो है अग्राधि-, अग्राधिकार दिया जाता है, एक, एक इम्पोर्टेंस दी जाती है, जिससे कि सोसाइटी में एक अच्छा मैसेज जाता है। और अगर पार्टी, ये आप अब आप देख रहे हैं कि पचास परसेंट वाल, तैंतीस परसेंट वाली रिजर्वेशन जो हुई है, हाल ही में हुई है, लेकिन रिजर्वेशन कब होगा लागू वो तो 2026 या 2031 के निर्वाचन में मालूम नहीं। लेकिन ये जो कानून पास हुई, ये कानून पास होने के पहले तृणमूल कांग्रेस एक राजनीतिक दल पहले ही एक लीडरशिप लेके अपने दल में जब कैंडिडेट्स तय किया जाता है कि कौन खड़े होंगे निर्वाचन में, तब महिलाओं को ज़्यादा से ज़्यादा सीटें दिया जाती है। तो एक अपने आपके हाथ में है, कानून होने के पहले भी आप एक राजनीतिक पार्टी को बिलोंग करते हैं, जो नेता या नेत्री है वो उनके हाथों में ये क्षमता है, और बाद में है कि निर्वाचित होने के बाद एक सरकार भी इस तरीके का जो है सिग्नल देती है।
तो जो IIT BHU में जो घटना घटी है उनकी कड़ी निंदा करते हुए अभी आगे आ रही है तृणमूल कांग्रेस, और साथ में जो है कि डबल इंजन की जो सरकार कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश में, उनकी भी कड़ी निंदा किया जा रहा है, क्योंकि आ, मांग एक ही है कि बेटियां जो है भारत की वो सारे सुरक्षित रहे। और जैसे कि डॉक्टर शशि पांजा ने बताया कि बंगाल जो है उसकी दिशा दिखा रही है। कैमरा में किरणजीत दास के साथ अनिर्बान सिन्हा रॉय, आज तक, कोलकाता।